नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्मार्टन कंपनी के mono perc 380 वोट के सोलर पैनल की और इसकी टेस्टिंग करने वाले हैं, साथ ही इसके बारे में बताने वाले हैं। इसके अलावा हमने यूटीएल कंपनी के, लुमिनस कंपनी के, पतंजलि कंपनी के, काफ़ी कंपनियों के सोलर पैनल के अनबॉक्सिंग, टेस्टिंग और कंपैरिजन की वीडियो हमारे चैनल के ऊपर डाल रखी है। अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप जा सकते हैं या हमारे चैनल को विजिट करके आप सभी कंपनियों के सोलर पैनल का पता कर सकते हैं। और आगे आने वाली वीडियोज़ में हम आपको अलग अलग कंपनियों के सोलर पैनल का कंपेरिजन करके दिखाने वाले हैं, तो जिसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सोलर पैनल की और साथ में ही इसको हम टेस्ट करके दिखाने वाले हैं सिंगल बैटरी पर और एमपीपीटी सोलर चार्ज कंट्रोलर के साथ में। और क्या आप भी अपने रूफटॉप पर सोलर सिस्टम लगवाना चाहते हैं और कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव से बात करके अपनी ज़रूरत के अनुसार सबसे बेस्ट इन्वर्टर सोलर पैनल चुनना चाहेंगे? इतने सिस्टम है मार्केट में, लेकिन कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा यही सोच रहे होंगे आप। तो इस मुश्किल को आसान बनाने के लिए लिवगार्ड ब्रांड लेके आया है नए ऑफ ग्रिड इन्वर्टर, जो कि 3500 वीए कैपेसिटी से लेकर 15 केवीए तक की कैपेसिटी में मिलेंगे। आपकी सभी ज़रूरत के लिए बिल्कुल सही हैं। लिवगार्ड ब्रांड आपको सोलर का ऑल इन वन सॉल्यूशन देता है और इनके नए ऑफ ग्रिड सोलर इन्वर्टर से 30% तक ज़्यादा पावर जनरेशन होती है नॉर्मल सोलर इन्वर्टर के मुकाबले। और इन advance pure sine wave inverter पर आप 200% तक का ओवरलोड सर्ज ले सकते हैं। और सबसे खास बात यह है कि इसके 3500 वीए के एमपीपीटी इन्वर्टर पर आप डेढ़ टन तक का इन्वर्टर एयर कंडीशनर बड़े ही आराम से चला सकते हैं। इस एडवांस इन्वर्टर में रिमोट मॉनिटरिंग की सुविधा भी मिलती है, जिससे कि आप ऑनलाइन अपने इन्वर्टर का डेटा और स्टेटस देख सकते हैं। इस इन्वर्टर पर हम इसकी कैपेसिटी से 110% तक ज़्यादा सोलर पैनल लगा सकते हैं। इजीली आप लोड बढ़ने पे और पैनल लगा के फायदा पा सकते हैं। लिवगार्ड की सर्विस सेंटर पैन इंडिया है और इंस्टॉलेशन से सर्विसिंग तक सबकी जिम्मेदारी लिवगार्ड खुद लेता है। फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्टेशन के लिए डिस्प्ले पर दिखाए गए WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट करें।
तो ये पैनल की फ्रंट साइड है, जैसे कि आप देख सकते हैं mono perc ये सोलर पैनल है। और मैंने पहले काफ़ी वीडियो में mono perc पैनल की वीडियो बनाई है, उनमें आपने देखा होगा कि ऐसे ही सोलर पैनल दिखते हैं। इस पैनल के एक तरफ इस सोलर पैनल का सीरियल नंबर दिया गया है, कहाँ पर बना है, कौन सी साल में बना है, यह जानकारी दी गई है। और इस पैनल के दूसरी तरफ स्मार्टन कंपनी का लोगो भी लगा हुआ है। तो फ्रंट साइड से आपको ये पैनल कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। और अब बात कर लेते हैं इसके बैक साइड की। पीछे की साइड में आपको इसके एक वारंटी कार्ड दिया जाता है और जैसे कि आप पढ़ सकते हैं इसके ऊपर लिमिटेशन ऑफ वारंटी और वारंटी क्लेम प्रोसीजर सब कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पर कंपनी का टोल फ्री नंबर वगैरह भी दिया गया है। और दूसरी तरफ यहाँ पर I P sixty eight rating का जंक्शन बॉक्स दिया गया है जो कि बेस्ट क्वालिटी का माना जाता है। और यहाँ पर इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन दी गई है जो कि आप देख सकते हैं। ये 380 वोल्ट का सोलर पैनल है और इसकी वीओसी लगभग 50 वोल्ट के करीब है और इसका मैक्सिमम पावर करंट 9.53 एम्पियर है और शॉर्ट सर्किट करंट इसका 9.9 एम्पियर है। इसके अलावा इसके ऊपर कंपनी के बारे में कुछ जानकारी दी गई है और कंपनी की वेबसाइट, टोल फ्री नंबर वगैरह सब कुछ यहाँ पर दिखाया गया है। और साथ में ही यहाँ पर पैनल की एक रिपोर्ट भी लगाई गई है। तो ये पैनल 380 वोल्ट का है और इसकी वीओसी लगभग 50 वोल्ट के करीब होने के कारण हम इसका उपयोग स्मार्टन कंपनी वाले सोलर चार्ज कंट्रोलर पर नहीं कर सकते। आपने अगर मेरी कुछ वीडियो देखी है जो पैनल टेस्टिंग की है, उसमें मैंने लगभग हर वीडियो में ही आपको स्मार्टन कंपनी वाला सोलर चार्ज कंट्रोलर दिखाया था, लेकिन उसकी एक लिमिटेशन ये है कि वो सिंगल बैटरी पर 45 वोल्ट तक की वीओसी को सपोर्ट करता है, इसलिए हम इस पैनल को उस पर टेस्ट नहीं कर सकते हैं। हम इसके लिए उपयोग करेंगे हमारा आशा पावर कंपनी का नियॉन 80 जो सोलर चार्ज कंट्रोलर है वो। और इस सोलर चार्ज कंट्रोलर की अगर आप सेपरेट वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर पहले हमने अपलोड किए, वो आप देख सकते हैं। तो हम अब इन सभी के कनेक्शन कर लेते हैं। इनके कनेक्शन कैसे करने हैं ये मैंने काफ़ी वीडियो में बता दिए हैं। यहाँ पर हम सीधे आपको कनेक्शन करके दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पर जो बैटरी के कनेक्शन है वो हमने कर दिए हैं। अब हम करने वाले हैं हमारे सोलर पैनल के कनेक्शन। तो यहाँ पर हमने सोलर पैनल को भी कनेक्ट कर दिया है और अब हम देखने वाले हैं कि कितने एम्पियर से बैटरी को चार्ज करेगा। इसमें स्मार्टन कंपनी वाले के जैसे नहीं दिखाता है कि पहले आपको पैनल के वोल्टेज और करंट दिखाए और बाद में बैटरी के वोल्टेज और करंट दिखाए। यहाँ पर आपको डायरेक्ट चार्जिंग करंट ही दिखाता है। इसके अलावा बैटरी की और सोलर पैनल की वोल्टेज भी यहाँ पर दिखाता है, जो कि अब हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो चार्जिंग करंट है वो 15.1 एम्पियर है, यानी कि हमारी जो बैटरी है ये इस पैनल से 15 एम्पियर से चार्ज हो रही है। तो इस पैनल का उपयोग करके आप एक डेढ़ सौ ए एच से लेकर दो सौ ए एच तक की बैटरी को बड़े ही आराम से चार्ज कर सकते हैं, अगर आपने M P P T solar charge controller का उपयोग किया है तो। और यहाँ पर हमारी बैटरी की जो वोल्टेज है वो 12.9 वोल्ट है और सोलर से हमें 34.6 वोल्ट मिल रही है।
तो काफ़ी अच्छे हाई करंट से ये बैटरी को चार्ज कर रहा है। अगर आप सिंगल बैटरी के लिए इसका उपयोग करेंगे तो आपको एमपीपीटी टाइप के सोलर चार्ज कंट्रोलर की या इन्वर्टर की आवश्यकता होगी और एक बैटरी पर बड़े ही आराम से इस एक पैनल का भी उपयोग आप कर सकते हैं।
तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर इसके बारे में अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।